हेलो दोस्तों, स्वागत है BHAKAT COMMUNICATION के एक और नए वीडियो में। आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं, अगर आप ctet का फॉर्म भर रहे होंगे ना दोस्तों, तो हो सकता है आपको जो है पेमेंट करने में मीन्स एप्लीकेशन फ़ी जमा करने में प्रॉब्लमें हो रही होगी। तो मैं इस वीडियो में आप लोगों को लाइव दिखाऊंगा कि आप जो है अपने मोबाइल, कंप्यूटर, लैपटॉप के माध्यम से जो है ctet का एप्लीकेशन फ़ी को किस प्रकार पे करेंगे। स्टेप बाय स्टेप मैं आप लोगों को जो है फाइनल प्रिंट तक दिखाने वाला हूँ। तो पेमेंट करने से पहले दोस्तों मैं आप लोगों को जो है कुछ जानकारी यहाँ पे दे देना चाहता हूँ। अगर आप जो है जनरल या फिर ओबीसी एनसीएल से बिलोंग करते हैं ना दोस्तों, तो अगर आप एक पेपर के लिए भर रहे हैं या फिर दूसरा पेपर के लिए भर रहे हैं तो आपको यहाँ पे जो है थाउजेंड रुपीज़ एप्लीकेशन फ़ी जमा करने होंगे। अगर आप दोस्तों दोनों पेपर के लिए फॉर्म भर रहे होंगे तो आपको यहाँ पे ट्वेल्व हंड्रेड पे करने होंगे। और अगर आप S T S C different able person है ना दोस्तों, तो आपको यहाँ पे जो है सिंगल पेपर के लिए फाइव हंड्रेड पे करने होंगे और double paper means both paper के लिए आपको जो है सिक्स हंड्रेड यहाँ पे पे करने होंगे। तो दोस्तों जब आप फॉर्म को भरते हैं, जैसे कि रजिस्ट्रेशन कर लिए, एप्लीकेशन को भर लिए, आपका मोबाइल भी वेरीफाई हो चुका है, ईमेल भी वेरीफाई हो चुका है, लास्ट स्टेप में दोस्तों आपको जो है कुछ इस प्रकार का इंटरफेस दिखेगा। आपका ये जो एप्लीकेशन फ़ी यहाँ पे दिखेगा ना दोस्तों, आपकी कैटेगरी के अकॉर्डिंग यहाँ पे एप्लीकेशन फ़ी जो है ऑटोमेटिक ही दिख जाएगा, ठीक है। तो इसमें दोस्तों आपको दो ऑप्शन दिखेंगे। एक दिखेगा एडिट एप्लीकेशन फॉर्म, मतलब अगर आपके फॉर्म में कुछ गलती है तो आप इस पर क्लिक करके जो है फॉर्म में एडिट कर सकते हैं। पे एग्जामिनेशन फी आर एस फाइव हंड्रेड पे क्लिक करूँगा। इसके बाद दोस्तों आपको ये जो सिलेक्ट मोड ऑफ पेमेंट है ना, आपको ऑनलाइन पेमेंट चुनना होगा एंड प्रोसीड फॉर पेमेंट पे क्लिक करना होगा। इसके बाद दोस्तों ये ऑप्शन आएगा, are you sure you want to go to the fee payment, तो आप जो है इसे ओके पे क्लिक करेंगे। इसके बाद दोस्तों आपको जो है ना अपना कुछ डिटेल्स यहाँ पे दिखाए जाएंगे, जैसे कि आपका नाम, अपना application number, date of birth, आपका जो भी अमाउंट रहेगा वो आपको यहाँ पे दिखेगा, कस्टमर आईडी भी दिख जाएगा। अभी दोस्तों ये जो सिलेक्ट पेमेंट प्रोवाइडर है ना, इस पर आप क्लिक करेंगे, प्रोसीड फॉर पेमेंट पे क्लिक करेंगे। अभी दोस्तों आप देख सकते हैं आप जो है ना पेमेंट मेथड में आ चुके हैं। अभी दोस्तों आप जो है ना अपना नेट बैंकिंग के माध्यम से भी पेमेंट कर सकते हैं, क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड के माध्यम से भी पेमेंट कर सकते हैं और क्यूआर कोड के माध्यम से भी कर सकते हैं पेमेंट, और दोस्तों यूपीआई के माध्यम से भी पेमेंट कर सकते हैं। तो मैं आप लोगों को बताऊंगा दोस्तों बेस्ट से बेस्ट, मतलब ये जो क्यूआर कोड है ना, इस पर अगर आप क्लिक करेंगे और इससे पेमेंट करेंगे ना, तो आपका जो है पेमेंट फंसेगा नहीं और तुरंत ही आपका पेमेंट जो है सक्सेसफुल हो जाएगा। तो क्यूआर कोड पे क्लिक करेंगे, सिलेक्ट क्यूआर में दोस्तों आप भीम यूपीआई चुनेंगे and make payment for five hundred पे क्लिक करेंगे, आपका हो सकता है यहाँ पे अलग दिखे।
इसके बाद दोस्तों आपको जो है ना एक क्यूआर कोड यहाँ पे देखने लग जाएगा। तो दोस्तों इस क्यूआर कोड को आप क्या करेंगे, आप अपने गूगल पे, फ़ोन पे, पेटीएम जो भी यूपीआई एप्लीकेशन आप जो है चलाते हैं ना, उसके माध्यम से आप जो है इस क्यूआर कोड को स्कैन करेंगे। इसके बाद आपका जो भी यूपीआई पिन रहेगा उसको मतलब डालेंगे ना तो आपका जो है पेमेंट कंप्लीट हो जाएगा। चलिए मैं वो भी करके दिखा देता हूँ। अभी आप देखेंगे ना दोस्तों, जैसे ही आपका पेमेंट कंप्लीट हो जाएगा तुरंत ही दोस्तों होम पेज में रिडायरेक्ट हो जाएगा। आपको कुछ करने की ज़रूरत ही नहीं रहेगी, ठीक है। मतलब आप जैसे ही पेमेंट कर देंगे, यूपीआई पिन वगैरह डाल देंगे, तुरंत ही दोस्तों आ जाएगा इस वाले पेज पे। अभी आपको डाउनलोड कन्फर्मेशन पेज पे क्लिक करना होगा और दोस्तों आपका जो प्रिंट आउट है, मीन्स एप्लीकेशन फॉर्म का जो प्रिंट आउट है, उसको आप प्रिंट आउट करके रख लेंगे या फिर जो है पीडीएफ भी सेव करके रख सकते हैं, ठीक है। तो यही दोस्तों पूरा पूरी प्रोसेस था। अगर आप ctet का फॉर्म भर रहे हैं और आपको जो है एप्लीकेशन फ़ी जमा करने नहीं हो रहा, मतलब आपसे नहीं सक रहे हैं, तो इस वीडियो को देख के आप जो है इजी वे में, इजी माध्यम से जो है पेमेंट करेंगे। मैं स्टेप बाय स्टेप दोस्तों आप लोगों को जो है एक एक जानकारी दे दिया हूँ, ठीक है। तो आज के वीडियो में बस इतना ही दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट जानकारी के साथ। अगर ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगे दोस्तों तो लाइक कीजिएगा, दोस्तों को जरूर शेयर कीजिएगा, चैनल पर नहीं होंगे ना तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर ही दीजिएगा। Thank you for watching. जय हिंद, जय भारत।